Hello Friends, स्वागत एक नहीं वीडियो में अगर आपको भी Realme CXSET में आपने Fingerprint Lock Set कर रखा है तो कैसे आप Fingerprint Lock को Remove कर सकते हैं तो चलिए वीडियो करते हैं Start सबसे पहले आपको अपने फोन में Settings को करना है Open Open करेंगे तो आपको इस टाइप का Interface देखने को मिलेगा उपर के तरफ स्क्रॉल करना है Security पर क्लिक करना है क्लिक करेंगे तो आपको इस टाइप का Interface देखने को मिलेगा उपर के तरफ स्क्रॉल करना है Face and Fingerprint Unlock पर क्लिक करना है क्लिक करेंगे तो आपको इस टाइप का Interface देखने को मिलेगा आपने fingerprint lock set करने से पहले जो है अगर आपने password या pattern lock या pin lock set किया है तो आपको यहाँ पर इंटर कर लेना है उसके बाद जो है आपको तीर के आइकन पर क्लिक करना है उसके बाद आपको इस टाइप का इंटरफेस देखने को मिलेगा यहाँ पर आपको finger देखने को मिल जाएगा fingerprint 1, fingerprint 2 तो आपको delete वाले box पर click करना है right side में click करेंगे तो आपको इस टाइप का इंटरफेस देखने को मिलेगा delete पर करना है click तो आप इसी तरह से fingerprint lock जो है आपका remove हो जाएगा अगर आपने fingerprint lock set करते समय जो है आपने pin lock या password lock या pattern lock set किया है आपको उसे भी remove करना है screen lock पर click करना है यहाँ पर जो है जो आपने pin password pattern जो भी set किया है set करते समय आपको वो enter कर लेना है तीर के icon पर click करना है सबसे top में click करना है delete पर click कर देना है आपका जो है fingerprint lock remove हो जाएगा तो आप इसी तरह से कर सकते हैं और आप screen lock भी remove कर सकते हैं तो आज के वीडियो में बस इतना है और हमारे वीडियो देखने के लिए share subscribe like बहले किनके बटन जहूर दबा दें ताके नव कर दो में झालो को ओंध तो में आपका दिर तो में कर दो कार दो कार दो कर, कि वीडियो कर दो को टो कि एंदा है सकते हैं जहाँ को दो कि उना हैं और हम में इसकार अजियो कर.